कश्मीरी पंडितों की शेखपुरा कॉलोनी से लोग लगातार पलायन कर रहे हैं। दहशत इतनी है कि नौजवान अपनी नौकरी छोड़कर यहां से जा रहे हैं। देखिए सहयोगी हमारे मनीष प्रसाद की एक और रिपोर्ट।
ये बडगांव के शेखपुरा की Kashmiri Pandit कॉलोनी है। कुल मिला के एक सौ बयानवे परिवार यहाँ पर रहता है और सभी इस समय डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। क्या नाम है?
विनोद विनोद नाम है।
क्या आप शेखपुरा छोड़कर जा रहे हैं?
हाँ, विद इन टू डेज थर्टी परसेंट फैमिलियाँ निकल गई। विद इन टू थ्री डेज हम निकल रहे हैं। हमारे बच्चों का स्कूल का कुछ मसला है, वहाँ से टीसी निकाल के हम निकल रहे हैं।
क्यों लेकिन?
खतरा है, यहाँ कौन रहना चाहेगा। यहाँ पहले जान है, फिर देखी जाएगी नौकरी वोकरी, फिर बाद में देखी जाएगी। मजदूरी करेंगे बाहर कहीं और स्टेट में, जहाँ शाम को लगेगा बंदा शाम को घर पहुँचेगा। यहाँ सुबह ऑफिस निकलते बंदा, भरोसा ही नहीं होता शाम को घर पहुँचेगा कि नहीं पहुँचेगा।
डर है आपको, आपके पूरे परिवार को?
डर हर किसी को हो। मुझे छोटी बच्ची कहती है मत निकलो बाहर। वो परसों बीमार थी, उसने मुझे दवाई लेने के लिए नहीं भेजा, बोला नहीं मैं बर्दाश्त करूंगी लेकिन बाहर मत निकलो।
क्या हालत है? डर लग रहा है आपको?
यहाँ हाँ, बहुत डर लगता है। अरे बच्चे बाहर निकलते हैं तो डर लगता है, सोचते कि क्या पता शाम को आएंगी कि नहीं आएंगी। क्या करें हम, मेरे मेरे भी मम्मी डैडी है, मैं इनकी मम्मी मम्मी हूँ, मुझे भी डर लगता है। बूढ़े मतलब माँ बाप है, क्या करेंगे इधर, यहाँ तो डर डर के जीना पड़ता है।
छोड़ के जा रहे हैं SheikhPura colony?
हाँ जी, हाँ हाँ, लगभग तीस परसेंट ही निकले कल से। अब तो कल परसों तो सारे निकल जाएंगे।
आप भी चले जाएंगे?
हाँ, हम भी चले।
क्यों जाएंगे आप?
अरे डर लगता है इधर, बोल रहे कि आज आज मतलब उधर कुलगाम में उसको मारा है, कल इसको मारेंगे, परसों उसको मारेंगे, किसको यहाँ बैठना है, अच्छा लगता है। डर सरकार से यही कहते हैं कि हमें मतलब मास माइग्रेशन दे दो, हम तो जाएंगे।
सरकार से क्या कहना चाहिए?
हितेश।
हितेश, क्यों जा रहे हैं आप घर को छोड़कर?
सर देखिए, जब ज़िंदगी पे बनाती है तो आदमी क्या करेगा। यहाँ कैंप से बाहर निकलने के बाद पता नहीं है गोली कहाँ से लग जाए। जब तक हम कैंप में हैं चलिए हम सेफ हैं मानते हैं, बाहर तो निकलना है ना सर। कुछ भी है, कुछ भी छोटे छोटे काम होते हैं, किसी भी काम के लिए आदमी बाहर निकलेगा, कुछ नहीं पता कहाँ से क्या आ जाए। और आपने कल भी देखा, कल भी बेचारे बैंक मैनेजर की भी डेथ हुई है, फिर रात को दो मजदूरों को भी मारा है। सर, ज़िंदगी से बढ़ के कुछ नहीं होता है। जाहिर सी बात है, जान बचानी है तो जाना ही पड़ेगा।
तो अब क्या करेंगे अब यहाँ जाके? यहाँ, यहाँ तो कारोबार है, काम करते हैं, लेकिन वहां तो कुछ नहीं होगा।
सर देखिए, बाहर भी जाएंगे कुछ ना कुछ हो ही जाएगा, ज़िंदगी तो बचेगी ना। ऐसी बात नहीं है कि बाहर जाएंगे कुछ नहीं होगा, कहीं ना कुछ तो कर ही लेंगे सर, कुछ भी करेंगे सर, ऑब्वियसली किसको नहीं होगा।
डर है? ये SheikhPura colony है और यहाँ पर कुल मिला के दो सौ बानवे, दो सौ अंठानवे परिवार थे।
इस समय करीबन 30 से 40 प्रतिशत जो घर हैं वो खाली हो चुके हैं। लोग अपने घरों को छोड़कर सुरक्षित ठिकानों की आस में यहां से जम्मू जा चुके हैं। लेकिन सवाल अभी भी यही है कि कश्मीरी पंडितों का ये दर्द कब तक ऐसा ही चलता रहेगा? टार्गेट किलिंग का शिकार जो बन रहे हैं कश्मीरी पंडित, कश्मीर हिंदू या फिर वो कश्मीरी मुसलमान जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए काम कर रहे हैं और आतंकी अपनी बौखलाहट में उनको टारगेट कर रहे हैं। इसीलिए इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के मुताबिक वो जल्द से जल्द इनकी धरपकड़ कर रहे हैं ताकि इनको न्यूट्रलाइज किया जा सके और इनकी जो हायरार्की है, यानी जो इनके कमांडर्स हैं, उनको भी जल्द से जल्द मार गिराया जाए।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।